कहान एक कारिगर की एक बार की बात है एक सेट के यहां एक कारिगर मकान बनाने का काम करता था समय के साथ जब कारिगर बुड़ा हुआ तो कारिगर ने सेट से कहा कि अब मैं अपने काम से रिटायर होना चाहता हूं सेट ने कुछ सोचा और कारिगर से का कि चलो तो फिर जाते जाते एक मकान और बना दो तो कारिगर ने उपरी मन से एक और मकान बनाने के लिए हां कर दी अब कारिगर मकान तो बना रहा था लेकिन उसका मन काम करने में नहीं लग रहा था सोच रहा था कि सेट की इतने साल काम किया तो भी जाते जाते कुछ देने के बदले मुझसे काम करवा रहा है इसी सोच से काम करने के कारण घर भी सही से नहीं बना पा रहा था आखिरकार उसने घर बनाया लेकिन वो उतना अच्छा नहीं बना जितना वो पहले बनता था काम पूरा करके सेट के पास गया सेट ने पास बुलाया और कहा तुमने पूरी जिंदगी मेरे लिए बेहतरीन मकान बनाए मैं तुम्हारे काम से बड़ा खुश हूँ इसलिए मास तुमें भी कुछ देना चाहता हूँ तुमसे जो घर आकिर में बनुआ है वो मैंने तुम्हारे लिए ही बनुआया है इतना कायकर सेट ने मकान की चावी कारिगर को दे दी अब कारिगर मन ही मन पस्ता रहा था कि मैंने खुद के घर को ही सही नहीं बनाया दोस्तो इस काने से में इशिक्षा मिलते है कि हमें अपना काम इमानदारी से करना चाहिए बाकी जो नतीजे मिलेंगे वो अपने अच्छे के लिए ही होंगे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर देना